Hello students, myself Najeeba Ibrahim and welcome back to my channel E-learning Accounts and Maths. Students, question number 21 तक हमने सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं। आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है देखिए, India Limited made the following issue of 6% debentures. Point first, for cash at 90%, 6,000 debentures of rupees 100 each. Company ने 6,000 debentures को 90% के हिसाब से इश्यू किया। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब कंपनी ने इस पे दस रुपए का discount दिया है। दस रुपए के discount पे कंपनी ने इन Debentures को इश्यू किया है। ओके, तो इसमें discount वाली एंट्री बनेगी। कैसे बनेगी मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगी। Point second, 1100 debentures of rupees 100 each to a creditor regarding machinery costing rupees 1 lakh. Company ने 1 लाख का मशीन परचेज किया। Instead of cash payment company ने क्रेडिटर को 1100 Debentures issue किया। Okay, point third, to bank for a loan of 7 lakh as collateral security 10,000 debentures of rupees 100 each. Company ने बैंक से 7 लाख लोन लिया एंड लोन के बदले में कंपनी ने 10,000 Debentures को एज Collateral Security इशू किया। Pass journal entries for first year only. इन तीनों पॉइंट्स का हमें Journal एंट्री बनाना है and all capital losses are to be written off in the first year itself. Capital losses किसे कहते हैं? जिन Debentures को discount पे इश्यू किया जा रहा है ना, वो कैपिटल लॉसेस कहलाएगा। ओके, पॉइंट फर्स्ट में भी देखिए 6000 Debentures को कंपनी ने दस रुपए के discount पे इश्यू किया तो वो भी कैपिटल लॉस में आएगा। एंड यहाँ पे पॉइंट सेकंड में कंपनी ने discount पे इश्यू किया है। कैसे इश्यू किया मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगी। तो जो भी डिबेंचर को discount पे इश्यू किया जा रहा है ना, उसे हम कैपिटल लॉसेस कहेंगे एंड उसी का हमें रिटर्न ऑफ करना है। ठीक, तो कैसे करते हैं अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। सबसे पहले हम पॉइंट, पॉइंट फर्स्ट करेंगे। पॉइंट फर्स्ट की एंट्री क्या बनेगी, यहाँ पे लिखा हुआ है 6000 Debentures को कंपनी ने 90% के हिसाब से इश्यू किया। इसका मतलब देखिए, सबसे पहले हम रेट को मनी में चेंज करेंगे। 90% दिया हुआ है ना, तो 100 रुपीज का हम 90% कैलकुलेट करेंगे। फेस वैल्यू का हम 90% कैलकुलेट करेंगे, ये हो जाएगा रुपीज 90। मतलब 100 रुपए वाले Debentures को कंपनी ने 90 रुपीज के हिसाब से इशू किया। 10 रुपए का कंपनी ने इस पे discount दिया। 10 रुपए के discount पे कंपनी ने डिबेंचर को इश्यू किया। तो देखिए इसकी एंट्री क्या बनेगी। सबसे पहले कौन सी एंट्री बनेगी, एप्लीकेशन मनी रिसीव वाली एंट्री बनेगी ना, bank account debit to 6% debentures Application and allotment account. Amount कितना हो जाएगा? सिक्स थाउजेंड Debentures को नाइन्टी रुपीज के हिसाब से इश्यू किया जा रहा है। सिक्स थाउजेंड इंटू नाइन्टी ये हो जाएगा फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। समझ में आया ना? सिक्स थाउजेंड Debentures को नाइन्टी रुपीज के हिसाब से इश्यू किया जा रहा है तो अमाउंट हो जाएगा five lakh forty thousand, five lakh forty thousand and five lakh forty thousand. Narration क्या हो जाएगा? एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। उसके बाद देखिए नेक्स्ट एंट्री क्या हो जाएगी? एप्लीकेशन मनी को हम डिबेंचर अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे तो उसकी एंट्री हो जाएगी six percent debenture, six percent debenture application and allotment account debit. Company ने discount पे Debentures को इश्यू किया तो discount वाली भी एंट्री हम करेंगे। Discount की एंट्री क्या हो जाएगी? Discount on issue of debentures account debit. Discount की एंट्री हम डेबिट में करते हैं ना, क्योंकि ये लॉस होता है तो इसीलिए discount की एंट्री हम डेबिट में करते हैं। To six percent debentures account. Entry आपको समझ में आ रही है ना? कितना हो जाएगा? Six percent debenture application and allotment में कितना हो जाएगा? सेम ये वाला अमाउंट हम ट्रांसफर करेंगे यहाँ पे फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। Discount में कितना हो जाएगा? सिक्स थाउजेंड Debentures पे कंपनी ने दस रुपए का discount दिया, सिक्स थाउजेंड इंटू टेन ये हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। ये हो जाएगा discount on issue of debentures में sixty thousand. And six percent debenture में कितना हो जाएगा? Six thousand debentures into face value, total six lakh आना चाहिए, बट कंपनी ने दस रुपए का discount दे दिया तो सिर्फ फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड ही रिसीव हुआ है एप्लीकेशन के साथ। यहाँ पे हो जाएगा सिक्स लाख। समझ में आया? इसके बाद नैरेशन क्या हो जाएगा? Application money Transfer to debenture account. इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है ना, कंपनी ने एक लाख का मशीन परचेज किया, तो सबसे पहले हम परचेज वाली एंट्री बनाएँगे। मशीन परचेज किया कंपनी ने तो उसकी एंट्री क्या बन जाएगी, मशीनरी अकाउंट डेबिट टू, कंपनी ने किससे मशीन परचेज किया ये नहीं लिखा हुआ है तो हम यहाँ पे वेंडर लिख देंगे, टू वेंडर। कितने का मशीन परचेज किया गया, यहाँ लिखा हुआ है मशीनरी कॉस्टिंग वन लाख, वन लाख का मशीन परचेज किया गया तो यहाँ लिखेंगे वन लाख एंड वन लाख। समझ में आया? नैरेशन क्या हो जाएगा, परचेज ऑफ मशीनरी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट, कैश पेमेंट की जगह कंपनी ने इलेवन हंड्रेड Debentures इशू किया है, तो अब इशू वाली एंट्री बनाएँगे एंड उसके बाद इन Debentures को discount पे इशू किया जा रहा है। कैसे पता, कैसे पता लगे कंपनी ने discount पे इशू किया या फिर प्रीमियम पे इशू किया है? तो देखिए स्टूडेंट्स बहुत ही ध्यान से देखिएगा, कंपनी ने एक लाख का मशीन परचेज किया है, ओके, कंपनी ने एक लाख का मशीन परचेज किया, ये आपके क्वेश्चन में गिवन है, बट बदले में कंपनी ने इलेवन हंड्रेड Debentures को सौ रुपए के हिसाब से, पर डिबेंचर का वैल्यू है ना हंड्रेड रुपीज, तो इलेवन हंड्रेड Debentures को इश्यू किया तो कितना हो जाएगा, कंपनी ने कितना Debentures इश्यू किया, इलेवन हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ये हो जाएगा कितना, वन लाख टेन थाउजेंड। समझ में आ रहा है आपको? इलेवन हंड्रेड इंटू हंड्रेड करिए, ये हो जाएगा वन लाख टेन थाउजेंड। कंपनी ने मशीनरी, कंपनी ने एक लाख का मशीन परचेज किया, बदले में वन लाख टेन थाउजेंड का डिबेंचर दिया क्रेडिटर को। ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे कंपनी का लॉस हो रहा है ना, कंपनी ने सिर्फ एक लाख का मशीन परचेज किया बट एक लाख दस हजार का डिबेंचर दे दिया क्रेडिटर को। कंपनी को दस हजार का नुकसान हो रहा है, दस हजार का लॉस हो रहा है। तो देखिए students, issue of shares and issue of debentures, इनमें जो भी प्रॉफिट होता है उसे हम सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व कहते हैं एंड जो भी लॉस होता है उन्हें हम discount कहते हैं। ओके, अगर कंपनी को फायदा होता है यहाँ पे तो हम कहते हैं कि कंपनी ने प्रीमियम पे Debentures को इश्यू किया, यहाँ पे कंपनी को लॉस हो रहा है, नुकसान हो रहा है, तो इसे हम कहेंगे कंपनी ने discount पे डिबेंचर को इश्यू किया। कंपनी ने सिर्फ वन लाख की मशीन परचेज की है, बदले में कंपनी ने एक लाख दस हजार का डिबेंचर दिया है क्रेडिटर को। कंपनी को दस हजार का लॉस हो रहा है, इसका मतलब कंपनी ने discount पे Debentures को इश्यू किया है। अगर कंपनी एक लाख का मशीन परचेज करती, ओके, एक लाख का मशीन परचेज करती, बदले में कंपनी सिर्फ नाइन्टी थाउजेंड का डिबेंचर देती क्रेडिटर को, तो कंपनी का दस हजार का फायदा होता, दस हजार का प्रॉफिट होता ना। तो इसे हम कहते हैं कि कंपनी ने प्रीमियम पे, प्रीमियम पे डिबेंचर को इश्यू किया है। अगर प्रॉफिट होता है तो उसे हम सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व कहते हैं एंड अगर लॉस होता है तो उसे हम discount कहते हैं। समझ में आया? Other than cash consideration में ऐसे ही होता है, ठीक। Other than cash consideration वाला पॉइंट है ये। कंपनी ने एसेट परचेज किया है एंड कैश पेमेंट की जगह कंपनी ने उतने का डिबेंचर इश्यू किया है, ठीक। सिर्फ एक लाख का मशीन परचेज किया गया है बट एक लाख दस हजार का डिबेंचर इश्यू किया है कंपनी ने। इसका मतलब कंपनी ने discount पे Debentures को इश्यू किया है, कंपनी का यहाँ पे लॉस हो रहा है। एंड discount की एंट्री हम डेबिट में करते हैं, तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी? वेंडर को डिबेंचर इश्यू किया जा रहा है ना, तो यहाँ पे हो जाएगा वेंडर डेबिट। उसके बाद discount पे इश्यू किया जा रहा है तो यहाँ हो जाएगा discount on issue of debentures debit to six percent debentures issue किया जा रहा है, यहाँ हो जाएगा six percent debentures account. I hope आपको समझ में आया हो स्टूडेंट्स। अब देखिए वेंडर में क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे वेंडर में हमने कितना लिखा, वन लाख लिखा ना, तो यहाँ पे भी हम वन लाख लिखेंगे। इस वेंडर अकाउंट में हम सेम अमाउंट को ट्रांसफर कर देंगे। उसके बाद Debentures अकाउंट में कितना लिखेंगे, इलेवन हंड्रेड Debentures को कंपनी ने इश्यू किया है ना, इलेवन हंड्रेड Debentures को कंपनी ने इश्यू किया है, तो इलेवन हंड्रेड इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा, वन लाख टेन थाउजेंड। यहाँ लिखेंगे वन लाख टेन थाउजेंड हो गया। एंड discount में कितना लिखेंगे, one lakh ten thousand minus one lakh, ये हो जाएगा टेन थाउजेंड। टेन थाउजेंड का कंपनी ने discount दिया।
नरेशन क्या हो जाएगा? Debentures issued to vendor at discount. हो गया। इजी था ना पॉइंट, समझ में आया आपको? उसके बाद देखिए next point, point third. Point third तो बहुत ही इजी है। कंपनी ने 7 लाख का लोन लिया, बदले में 10,000 Debentures को एज Collateral Security इशू किया। तो सबसे पहले हम एंट्री बनाएंगे bank account debit to bank loan. 7 lakh loan लिया ना कंपनी ने, तो यह हो जाएगा 7 लाख एंड 7 लाख। नरेशन क्या हो जाएगा? लोन टेकन फ्रॉम बैंक। हो गया। इसके बाद जिस डिबेंचर को कंपनी ने एज Collateral Security इशू किया उसकी भी एंट्री कर लेंगे, तो उसकी एंट्री क्या हो जाएगी? Debenture suspense account debit to 6% debentures account. Amount कितना हो जाएगा? 7 लाख के बदले में कंपनी ने 10 लाख Debentures इशू किया, 10,000 इंटू 100 कितना हो जाएगा? 10 लाख हो जाएगा ना, तो यहां लिख देंगे 10 लाख एंड 10 लाख। नरेशन हो जाएगा Issue of debentures as collateral security. हो गया। इसके बाद देखिए यहां लिखा हुआ है ना all capital losses are to be written off, तो रिटन ऑफ वाली भी एंट्री हम बना लेते हैं। एंट्री कैसे हो जाएगी, ध्यान से देखिएगा।
मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया है कि जिन Debentures को discount पे इशू किया जा रहा है उन्हें हम कैपिटल लॉसेस कहते हैं। तो discount वाले एंट्री को हम राइट ऑफ करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे हम statement of profit and loss account, statement of profit and loss account debit to discount वाली एंट्री को हम क्रेडिट कर देंगे to discount on issue of debentures account. कितना अमाउंट हो जाएगा? 60,000 का यहाँ पे discount एंड 10,000 का यहाँ पे discount, दोनों को ऐड करिए, 60,000 प्लस 10,000 ये हो जाएगा 70,000। यहाँ लिख देंगे 70,000 एंड 70,000 हो गया। क्वेश्चन नंबर 22 हमने कंप्लीट कर लिया। नरेशन हो जाएगा discount amount transfer to statement of profit and loss account. Question number 22 हमने कंप्लीट कर लिया स्टूडेंट्स। आई होप आपको तीनों पॉइंट समझ में आए हो। आंसर मैच कर लीजिए। Discount on issue of debentures point first में 60,000 आया, हमारा भी 60,000 आया। पॉइंट सेकंड में 10,000 आया, हमारा भी 10,000 आया। And point third debit bank account credit bank loan account by 7 lakh, हमने भी सेम यही किया, bank account debit to bank loan 7 lakh and debenture suspense account debit to debentures account 10 lakh, हमने भी सेम यही किया, debenture suspense account debit to 6% debenture account 10 lakh. Okay, question number 22 हो गया हमारा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। So if you like my video then please like, share, comment and do subscribe my channel. Thanks for watching.